एडीजी आगरा जोन राजीव कृष्ण आज फिरोजबाद पहुंचे जहां उन्होंने सुरक्षा विवस्था का जायजा लिया साथी पेंशनों से मुलाकात भी की दो थालों का और चक निरक्षर किया इस मौके पर हमारे समाधाता दीपक भाडवाज ने उनसे बात चीट की आज यहां जनपत फिरोजबाद में यहां के पुलिस के विविन अंगों का वार्शिक निरिक्षण था इसी सिलसले में यहां पर आया था पुलिस लाइन थानों महिला सम्मंदी अपराद अपरादियों के खिलाव कारवाही जन शिकायतों के निस्तारण इत्यादी की मैंने समिक्षा की है आने वाले इलेक्शन के बारे में क्या तैयारियां की जाएंगी उसकी समिक्षा की है और सुरक्षा के बारे में पूरे जोन में जहां जहां पर भी वाइटल इंसलेशन्स हैं जहां जहां पर मैत्मौन सनस्थान हैं, उन सभी जगाहों पर सुरक्षा की परयाद विवस्था मौझूध है जिसकी समय समय पर समिक्षा की जाती है। और ये अचोग सुरक्षा विवस्ता आगे भी जारी रहेगी, ऐसा मुझे पूरा पॉरा पॉन्फिजन्ट सा। सर, जिस तरीके से गोरक नाथ धाम मंदर पर बाहर हमला हुआ, जिसमें तो प्रसकरमी भी घायल हुए है, सुरक्षा विवस्ता वहां भी मजूद थी, लेकिन क्या उस खास्यों को लेकर कि आपको कुछ कड़ाई और भी की जा रही है, कि रूटीन वाली सुरक्षा विवस्त किसी भी, चैलेंज और ठ्रेट के अनुसार होती है, जो हमारे पास सूचनाएं हैं ठ्रेट की और चैलेंजिस की, उनके अनुरूप सुरक्षा विवस्ता परियाप्त की गई है, और अगर किसी प्रकार का कोई ठ्रेट या चैलेंज सामने आता है नया, तो उसके पहुंचे थे और उन्होंने पूरे सुरच्छा व्यस्ता का जाए जा लिया कैमरा पर सकता के साथ सारा समय के लिए फिरो जाबाद से दीपक भारत दौाई से